अभी ये भी मन्यता है कि इन गुरुओं को जिनोंने सिद्धी प्राप्त की है या फिर जिनको साक्षातकार हुआ है या फिर जिन पर भगवान प्रसन्न हुआ है उनको सारे दुनिया का ग्यान अपने आप प्राप्त होता है ये मान्यता है आम आदमी की मान्यता है आम भक्तों की मान्यता है और इन गुरू कहने वाले बाबाओं ने हमारे दिमाग में ये बाट ठूस ठूस कर भरी है इनको ये ग्यान अपने आप पर प्राप्त होता है और फिर इन गुरुओं को प्रसंद करने के लिए उनकी आग्या अमल में लानी है वो जो धार्मिक काम करते हैं हर गुरु, हर बाबा दावा करता है कि मैं धार्मिक काम करता हूँ धर्म का काम करता हूँ धर्म को बढ़ाने का काम करता हूँ भगवान को प्राप्त करवाने का काम करता हूँ मैंने तो प्राप्त कर लिया है बाबा ने प्राप्त कर लिया है लेकिन आव आदमे को भी भगवान प्राप्त हो इसलिए मैं ये प्रयास करता हूँ अब उसलिए वो अलग-अलग आडम बर खड़े करते हैं भक्तों से डोनेशन आते रहता है अब बताना तो पड़ेगा इन कामों का मैं अच्छा यानि इन पैसों का लोगों से जो आ रहा है उनका योगदान हो रहा है उसका मैं अच्छा उपयोग कर रहा हूँ इसलिए वो अलग-अलग धमके काम करते हैं उसके बारे में हमने कल ही देखा था और इन कामों में हमें शरीक होना है जो पूरी एकागरता से पूरी मेहनत से इन कामों में शरीक होगा उसको आसानी से गुरू की कुरुपा प्राप्त होगी उसका जीवन सार्थक होगा उसको मोक्ष प्राप्त होगा गुरू उस पर प्रसंद होगा ये बाते हमको बहुत ही बहुत ही बार-बार कही जाती है प्रवचनों के जरीये कही जाती है आम बातों में कही जाती है जो बाबा के साथ उनके साथ में रहने वाले शिष्य होते हैं वो हमें ये समझाते हैं बार बार कहते हैं और इसमें से बचपन से जो हमारे मन में एक शरद्धा प्रक्रिया है आस्था की प्रक्रिया है वो एकदम से मजबूत हो जाती है अब ये श्रद्धा प्रक्रिया क्या है इसके बारे में विडियो अलड़ी अप्लोडेड है यूट्यूब चानल पर आप देख सकते हो लेकिन फिर भी अभी ये बात की लिंक आप तक पहुँचनी चाहिए इसलिए मैं शौट में ये बात आपके सामने रखूँँगा ये श्रद्धा नाम की जो चीज है जिसे हम हिंदी में आस्था भी कहते हैं श्रद्धा ये शब्द संस्कृत होने के करण हिंदी में भी है ये आस्था इस विशे का अभ्यास और धर्म विशे का अभ्यास युनिसिडिस में कम से कम चार विशेव में तो होता है एक सुशोलोजी, समाज शास्त्र, समाज एक विज्ञान दूसरा फिलोसोफी, तत्वज्ञान तीसरा एंथ्रोबोलोजी, जिसको मानव वम शास्त्र ऐसा कहते हैं और चवथा है साइकोलोजी, मानश शास्त्र ये चार विशेव में पुरे दुनिया में इन विशेव का बैस होता है अब पुरे दुनिया में जो ज्ञान प्रक्रिया है उसकी एक डेफिनेशन तयार होती है क्योंकि उसकी एक डिसिप्लीन है इस डिसिप्लीन के अनुसार श्रद्धा इस शब्द की डेफिनेशन की गई है क्योंकि श्रद्धा ये प्रक्रिया केवल हिंदु धर्म में या भारतिय धर्म में नहीं है यही प्रक्रिया बहुत धर्म में है जैन धर्म में है बहुत धर्म में है क्रिश्चन धर्म में है मुसलिम धर्म में है यहूदी धर्म में है जितने बड़े धर्म आज हमें ग्यात है उन सब धर्मों में ये प्रक्रिया है और समान रूप से इसको माना जाता है इस प्रक्रिया में जिनके उपर हमको श्रद्धा रखनी है वे हमसे स्रेष्ट है ऐसा हमने मानना चाहिए जिन पर हमें श्रद्धा रखनी हैं उनका शब्द प्रामान्या हमने मानना चाहिए जिनके उपर हम श्रद्धा रखते हैं उनके बारे में हम बिलकुल दिल में मन में डाउट नहीं रखेंगे शंगा नहीं लेंगे, संदेह नहीं करेंगे, और उनकी कभी चिकित्सा नहीं करेंगे, उनको कभी जाचने की कोशिश नहीं करेंगे, ये चार इंग्रेडियन्ट जहां पूरे होते हैं, महां श्रद्धा प्रक्रिया पूरी होती है, अभी मित्रोग किसी को स्रेष्ट मानना इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है हमसे उमर से कम होते हैं फिर भी कुछ लोग ज़्यादा विद्वान होते हैं तो उनको स्रेष्ट मानने के लिए हम विशा तैयार होते हैं शब्द प्रामान्य मानना इसका मतलब क्या है अगर मैंने आपसे कहा कि मैं अमरिका में गया तो आप मैंसे मैक्जिमम लोग मुझ पर विश्वास रखेंगे या सभी के सभी विश्वास रखें कोई भी अमेरिका में जा सकता है मानो साब गये लेकिन मैंने अगर आपसे कहा कि कल की बात है कल रात को मैं सोने को गया मुझे इंद्रदेव का एक दमा कश्वानी आई और क्या मानों साथ कितने दिन होगे मुलाकत नहीं आजाओ स्वर्ग मैं आजाओ मैंने अपना बड़ा हाती एरावत भेजा है और फिर मैं उसका पूछ पकड़कर उसकी पूछ पकड़कर डाइरेक्ट स्वर्ग में भगवान ने इंद्रदेव ने मेरा बहुत स्वागत किया वहां कि अफसराओने रुत्य दिखाया अमृत पिया सुबह सुबह में वापिस आया ये बात अगर मैं आपसे कहूँ थो क्या आप मुझ पर विश्वास रखोके ? आपको मालूम है अमरिका में कोई भी जा सकता है विशा पराप्त करकर मानो सब गए हो कि उसमें क्या बड़ी बात है आपने कई मित्र गयے है आपके कई मित्र गये है रिष्टेदार गये है कोई भी जा सकता है मानों صاحب आपका पासपोर्ट देखने को मिलेगा कौन-कौन से देश में गए जरा हमको भी पता चले हम भी जाने की कोशिश करेंगे मेरा पासपोर्ट देखते ही आपको पता चल जाएगा कि सही में मैं अमरीका गया था नहीं गया था अब मैं कही रहा है कि कल रात को मैं इस्वर्ग में जाकर आया हूँ सुबह सुबह वापिस आया हूँ अब आप मुझ पर विश्वास रखोगे नहीं रखोगे आप में से जो बहुत अंद विश्वासी नहीं है वें सबी मुझसे सवाल पुछेंगे कि मानव साब आप स्वर्ग में गए थे इसका क्या प्रूफ है आपके पास इंद्रदेव ने आपको बुलाया अब हादी की पूछ पकड़ कर स्वर्ग में गए इसका क्या प्रूफ है तब मैं कह सकता हूँ मैं कहता हूँ यही प्रूफ है इसी को शब्द प्रामान्य कहते है गुरू के मुँसे जो बात निकलती है वही शब्द प्रामान्य होता है आपको पूछने का अधिकार नहीं आपने पूछना नहीं चाहिए गुरू के मुझे निकलने वाला शब्द ही पुरूफ होता है इसी को शब्द प्रामाणने कहते है और इसके बात में उसके बारे में उस गुरू के बारे में शंका नहीं लेनी है जंदेया नहीं करना है, डाउट नहीं करना है और उसको जाचना भी नहीं है उसके चेकित्सा भी करना नहीं है इसको कहते हैं श्रद्धा रखना एक बार अपने श्रद्धा रख दे तो गुरु जो कहेगा वो सत्य क्योंकि वो सभी जानता है सब कुछ जानता है और इसलिए हमारे श्रद्धा का रुपांतरण अंदविश्वास में कब हो गया हमको पता ही नहीं चलता हमारे आस्था का कोई फाइदा उठा रहा है ये हमें पता ही नहीं चलता अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे जरूर लाइक करें लोगों में ये अवेर्नेस पहलाने में हमारे मदद करें वीडियो को जरूर शेयर भी करें तो हमारे यूट्यूब चैनल शाम मानो को विजिट करें ऐसे सारे वीडियो का आनन लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं नए वीडियो उसका नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाए